आप सभी के लिए होने वाला है और यह है बिसिकली आप सभी के बहुत सारी डाउट्स थें सर तीस परसेंट स्लेवर्स कटेड हैं या फिर नहीं है क्या होने वाला एक्जाम का मॉडल पेपर कैसा रहेगा पेपर किस टाइप में रहने वाला है तो और आल सब डीटेल आपको का मिलने वाला है इस वीडियो को कम्प्रीट वाच करना अगर कोई डाउट रहेगा तो फिर आप मेरे को बताना वैसे तो डाउट होना ही नहीं है आप इस वीडियो को कम्प्रीट वाच करते हो दिन ठीक है तो चलो लेट्स स्टार्ट इस वीडियो वेलकम टू वायलेस क् इसके एक new video में welcome है तो basically इस video में आप सभी को बताने वाला हूँ कक्षा दस्वी का जो आपका हिंदी है ठीक है हिंदी subject हिंदी हमारी मात्रवाशा है तो कक्षा दस्वी के जो हिंदी subject है उसका syllabus सर स्लेवस आप सभी क्या आ रहे हैं तो आपने बताया ही नहीं basically कि हमको पढ़ना क्या है तीस परसेंट कट हैं तो क्यों से chapter को कट किया गया है या फिर कौन से chapter हम इसको जो है इस session के लिए 2030 जो session है उसके लिए important है और उसे exam में questions बनेंगे और पूछे जाएंगे कैसा रहने वाला है overall model paper कुछ changes है कि नहीं बहुत सारे डाउट्स आपकी माइड में चल रहे होंगे ना तो चली start करते हैं थोड़ा सा लेंदी है वीडियो बढ़ा बहुत यदा useful है एक एक details में आपके साथ share करने वाला हूँ और यूपी MSP के थ्रू यह official share किया गया है ठीक है तो यह किसी प्रकार का fix लिवस नहीं सबसे पहले तो आपको मैं बता देता हूं terms and condition के थ्रू तो चली start करते हैं तो देखो सबसे portion तो पहला जो खंड है उसमें आपको बहुविकल्पी प्रस्ण आपसे पूछा जाएगा के वल बहुविकल्पी प्रस्ण और जो आपको पहला खंड है वो कितने रहेगा समझाना रहेगा यह कितने नंबर का हो गया यह हो गया आपका पच्यास नंबर तो पच्यास नंबर का यह हो गया आपका खंड भी और खंड ए हो गया आपका बीस नंबर का ठीक है तो पच्यास बीस सत्तर हो गया सत्तर कितना हुआ भी सत्तर हो गया ना सत्तर और दो यहां से मेरे को मिलेगा चलो अभी खित्ता वरक ऑच रहा है 30 live लागेजाने दिसको की तुरब से सकूल के दरब से जो मिलने वाला होता है मिलता है तो चलू इसकों भी तो जोड लेते हैं आंत्रिक मुल्यांकन 77-72-22 anniversary आंत्रिक मुल्यांकन आंक कितने मिलने वाले है 30 अब अब हमारे इसाब क्लियर हो गया कि नी क्लियर हो गया अब ये 30 नंबर मैं आपको detail बताऊंगा कैसे कैसे कहाँ पे मिलने वाला है चलो ये हो गया 50 ये हो गया 20, 20, 50, 70 30, 100 नंबर का total हो गया complete, चलो भाई तो paper आपको कितने नंबर का रहेगा paper आपका रहेगा 70 नंबर का लिखित 30 नंबर आपको स्कूल से मिलेंगे चलो भाई, अब आपको देखते हैं portion number 1 की बारे में detail में, तो portion number 1 मिन खंड का sorry, खंड अ दिया हुआ है एक ही है दोनों बात, तो खंड अ मैं आपको जो है, पहला question जो रहेगा, भी ये बताऊंगा फूरा total बहुभी कल्पी question है बहुभी कल्पी मतलब, sorry, बहुभी कल्पी मतलब एक question ठीक है उसके जो है, चार option आपको देदी जाएंगे, भाई A, B, C, D अब इसमें से एक आपको tick करके उसी को copy में लिखना रहेगा, कि भाई बी नंबर मेरे को लग रहा है, तो बी नंबर को आप copy में लिख दो, और उसके आगे tick लगा लो, ठीक है, तो कुछ ऐसा रहेगा, ठीक है, चलो भी इसको मैं क्या कर दूँ, रेच कर दूँ न, तोड़ा भी और तो समझाना है, चलो आगे देखते हैं, तो वीडियोज मिलेंगी, देख लेना, तो हिंदी गद्ध का भी कास, जिसमें आपको सुकल यूग, सुकलोत्तर यूग, इनके बारे में पढ़ना है, क्या क्या रचना थी, क्या क्या इनका सैली था, वासा, पूरा डीटेल पढ़ना है, इसमें से आपको पांच नंबर, पूछे, पांच क्यूस्चन पूछे जाएगे, पांच क्यूस्चन पूछे जाएंगे बाउट भीकलपी, और एक-एक नंबर के रहेंगे, तो न तो टोटल आपको पांच नंबर यहां से हो गया, उसके बाद आपका जो सेकेंड नंबर Q style मपते में ब्रयूब्र को क्वेंगे लिए अपको धना रहेगा यह में ज्यादा तो इस से एक एक नमबर रहेंगे तो टोटल दस नंबर हो गया आपका पहला और दूसरा को बवी कलपी में पहला और दूसरा कुष्चन दस में मल्टिपल चॉइस एक क्वेस्ट चूट से जब से तो यह तीन नमजबर आपकी यहां से हो घैग इसक्की फॉर्थ नमबर और कुईश्टेनि में आपको यह बश Cordy इभी-चल रहा है तो बाव भी कल्पी यह चल रहा है तो अभी जितना अभी कुछ जादा तो मैंने आपको बताया नहीं तो फूर्थ नमबर क्वेश्चन में आपको हिंदी ब्याकरण से रहेगा जिसमें आपको पढ़ना रहेगा जिसमें आपको क्वेश्चन पूछा रहेगा मतलब चार क्वेश्चन एक नमबर के तो टोटल चार नमबर यहां से उसके बाद लास्ट जो आपका विकल्पी में रहने वाला है वह रहेगा संस्कित ब्याकरण से संदी सब्द रूप धात रूप यह सब आपको मुल्टिपल च्वाइस रहेगा चार चार एंसर है चार रहेंगे और एक एक नमबर के रहेंगे तो यहां सो गया तो बीस बीस नमबर के ता चल चल गया कैसे ओने वाल現在 Kalau टोटल एंस सीक्यी Juliet YouTube आपको तो आसे मिलने वाले मुल्टिपल च्वायश की मिलने वाले है वंड़िप एक रहेगा ऑप किसी एक उसमें सही रहेगा वह आपको करना रहेगा ठीक है तो mcq आपको समझा गया चलो आओ अब आते हैं हमारा वड़ात्मक खंड भी बी सुरी जिसमें आपको बताना रहेगा टोटल लिक समझाना रहेगा तो इसमें आपको पहला स्ब्सक्राइब है तू निर्धारित परठाधे वस्तु से गर्ध्यांस पर अमस्दार्ण सेब्सारम से अब यह है आपको एक क्या दे दिया जाएगा उसमें से आपने जो फइंधे होगा उसमें यहां बहिंद कवेशयर कितन?] जंञा है कि दो क्युक्तन पूर्वकर दूस तीन कि यहांब किएन पीड़ा को इसी बिलेटेड़ रहेगा आपको इस वाला आपका दूसरा वाला question पद्यांस पर निर्धारित पूछा जाएगा उसी से रिलेटेड उसका आपको एंसर देना रहेगा तो यह गद्यांस और पद्यांस जो पोर्सन है इन दोनों को अगर मिला दिया जाए तो 12 नंबर आपसे पूछे जाएंगे ठीक है पहले और द उसका आपको पांच नंबर मिलेगा उसके आपको चौथे नंबर question में वही रहेगा सेम टू सेम प्रोसेस आपको लेकिन इसमें पद्यांस में गद्यांस पद्यांस में अगर आप confused नहीं हो रहे हो तो अच्छी बात है confused हो रहे हो तो मैं आपको एक चीज और एक थोड़ा आपको संस्कृत में लिखना रहे हैं कि उसमें क्या बताएं और संदर्व के साथ संदर्व आपको पता है योग अलरीडिवालीड नहीं पता है तो आपको इन सब टॉपिक्स के लेक्चर मिलेगा complete YouTube चैनल पर तो उसको आप लाइफ क्लासिस को देखीगा तो दस नंबर आ से मिलने वाले हैं तो किवल ये दो क्वेश्चन को सौरी चौर को अफ़ाल को लोगे आपके देख लोगो कितने नमर बने बाइश नमबर उसका पांचमें नमबर क्वेश्चन में आप से क्या पूछा जाएगा खंड काभ आपको पड़ना है सवी डिस्टी के लिए लग है तो खंड काभ में आपको चरी चित्रड रहेगा कोई एक स्टूरी रहता है काभी रहता है उसी में नायक रहता है अलोज़ Сп % दू पर किसी एक का उसमें रोल्uth सब्सक्राइब नंबर पूछाँ रहेगा उसका नंबर कोशेशन रहेगा उसमें दो पोर्सन रहेंगे तो पहला पोर्सन रहेगा गड़्ड इखंड की जो लेखक होते हैं उनका जीवन परच्छा लिखना रहेगा आपको कुछ रचना लिखने रहेंगी और इसके बाद जो हमारे कवी होते हैं उनके जो है रचना और कुछ जीवन परचे और रचना लिखना रहेगा और इन दोनों का डूप कॉमिनेशन रहेगा च्छटा नमबर क्वेशन वह आपको दस नमबर के लिए मिलेंगे इसमें आपको ज और कि अबहरे नमबर केखना रहेगा इस के बाद आपको रक्ष्ट में और आटव नमबर कहना रहेगा और वह इस नोग पूछा ना गया हो ऐसा इस सलोग आपको लिखाए ना ज्यूंद्げ इसके अत् compreh έब को दो वैकिशंओ दिया जाएगा निवां संस्कित में से कोई वी चटर में से दो一 धी दिया जायेगा उन्हीं दो न क्वेशंट कर लिखना रहेगा तो चार नूबर वहांक्त आक्रों और नौ करना न॑ नंबर यहां कर पूछा जाता है निबंद से तो आपको नीबंद लिखना रहेगा बहुत सारे टॉपिक रहेंगे टॉपिक कुछ एक्जामपर आप देख लो स्वास्त सिच्छा जनसंख्या समस्या अर्थिक समस्या धार्मिक शनरिश्कृतिक वैज्ञानिक सामाजिक यातायात्नियम पर्या वर्ण प्रदूसर ठीक है इन सब चीजों कोई एक टॉपिक आपको लिखना रहेगा नौन नंबर के लिए मिलेंगा तो खंड जो आपका है और यह दोनों आपको समय में अगया होगा है जो आपके मिलते रहते हैं यह फिरली मध्ली एकजाम यह इन सब सिजों पर मिलेंगे ठीग है तो आप देख लेना अब आपको बता दो है पढ़ना कौन पूर्शा चेप्टर है उसमें आपको कितना चैप्टर पढ़ना है पहला चेप्टर सूर दाजी का है पर तूसरा है तुलसदाज जी का दनुश भंग तीशा कदार आपको पड़ना है सवय Cup चौथा चाप्टर आपको पड़ना है भक्तिनिती पांचवार सदे seapster window यि अगला चैप्टर आपको पड़ना है भारत मातले का मंदिर य melodio जो है नेक्स चैप्टर है हिमालाय से सेकेंड वन इस छीटी चैप्टर का नाम है फिर कुस्प की अभिलासा जहासी गिरानी समार्दी पर भारत एक मातरनंत है और हल्दी घाटी इन टोटल एक दो तीन चार पांच छे साथ तार नौट तस क्यारफ बार है पार चैप्टर देखता हूं अभी मैं आपको आगे बदाऊंगा कि उसके बारे में तो अभी यहां पर कितने चैप्टर आपके लिए हैं काव्य में 12 चैप्टर है ठीक है उन चैप्टर के नेम भी आने आपको बता दिया है कौन सा नहीं पढ़ना है और गद्द में आपका चार चैप्ट सपने संस्क्रेति पोर्ट स्टतर है वह हमारा वेरह वीरेड को जिते नेकkick स्ट्रत आपको पढ़ना यारुनि सत्रहश 5100 पढ़ना है तो इसमें आपको मैंने आपको बताया हुआ है किस डिस्टिक से बिलॉंग करते हैं तो आपको कौन सा खंड का भी पढ़ना होता है ठीक है तो जैसे जॉन पुरा लेगाड या फिर आप इन डिस्टिक के साथ रहें यहां के अपने अपने इंट्मिशन करा है तो आपको पढ बताक हैं तो आपकी लिए अलग है देखो वारांड से यहां के लिए तुमॉल होता है ठीक है तो इसी को पढ़ना होता है जो जो आपके लिए अब दिया अप चलो आवगेए यही आप सभी की ज्यादा ज्यानने की इच्छा थी और जानने के लिए यहां पे बहूत सारे म पढ़ना है पढ़ना चाहते हो आप पढ़ लेकिन इंसे कुश्चन नहीं आएगा क्या लिखूं इस चादू नगई मेरे मन से पानी में चंदा और चांद पर आगी अब कावे सेक्षन में आपको यह चैप्टर्स चंदरलोग में पथम बार जवानी मार्फनलाद चतुरवे में तीन चैप्टर आपको गर्द पोर्शन में से कट कर दिये गया है तीस परसेंट सलेवस कि मैं बात कर रहा हूं इनको नहीं पढ़ना है इनसे एक्जाम में नहीं आएगा अगर आप चाहते हो दो पुद के लिए नॉलेज के लिए पढ़ सकते हो अनिवार संस्कित पोर से क्या क्या नहीं पढ़ना है समास संदी में वृद्धी संदी सर्वनाम धातुरुप ठीक है और हिन्दी के सरलवाक्यों का संस्कित अनुआ दिये भी आप से अक पूछा जाता था तो यह कट कर दिया गया यह सब नहीं पूछा जाएगा इस पर एक्जाम में तो क्या क्य पुझा जाएगा भी मैंने आपको बता दिया और मैंने लिए नहीं पड़ना है क्षेव और उसके साथ जो है मैं आपको आगे डीटिल बता दिया है तरह से आप समझ लो मौडल बेपर इना आपको बता दिया पहला क्या सा रहेगा से ट्रीज विद्व देने वाले उसकर मैंने आपको बता दिया कि 20 नमबर में कौन-कौन से क्वेश्चन रहेंगा कैसा क्वेश्चन रहेंगा ठीक किस टॉपिक से वह गलती बन रहा है तो में भी आपको सब चीज़े तो क्लियर कोई गई होंगी जित्ते भी आपके डाउट थे हो तो मुझे लग रहा है कंप्लीट हो गए होंगे डन अगर तो कमेंड बॉक्स में आप सभी अपने डाउट को रख सकते हो नोटेड कर सकते हो लिग सकते हो बेश सकते हो ठीक है एक डाउट एक एक कमेंड का यहां पर आप सभी के लिए अंसर दिया जाता है जैस्ट और आपके लिए जिससे आपके जो भी क्वेरी हैं वह आपकी इस वीडियो को सेर करना अपने उन सभी दोस्तों के साथ जो आपके साथ पढ़ते हूं चिंकों पढ़ने का मन है या फिर जो पढ़ नहीं पा रहे हैं किसी भी रिजन से और घर बैठे अगर वह पढ़ सकते हैं तो आप सभी के लिए फ्री एंशुकेशन A टे सो विडियो आपको एश्रा लोग आप कमेंट बॉक्स में बताना इन कमेंट बॉक्स अग allen कवह पहुंच आ तो THANK YOU एड कमेंट बॉक्स थेंक्यू से आप बार दो मैं सब्सक्राइब देख रहा हूं और लाइक अल्रेडी कर दी है बहुत अच्छी बात है तो नेक्स्ट प्लास में आप से मिलते हैं नेक्स वीडियो में आप से मिलते हैं नेक्स अप्टर के साथ